हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे हमारी पाठ्यपुस्तक ज्ञानोदय कक्षा पाँच का उन्नीसवां अध्याय, जिसका नाम है ईमानदारी का फल। तो बच्चों, प्रस्तुत अध्याय में लेखक ने दो भाइयों के मध्य के संबंध को अपना आधार बनाया है। इसमें मुख दो पात्र मुख्य बताए गए हैं, राकेश और मुकेश। इनके इर्द गिर्द पूरी कहानी घूमती है। तो राकेश को ईमानदार और मुकेश को धूर्त और चालाक दिखाया गया है। दोनों के गुणों को इसमें बताया गया है। राकेश ईमानदारी की राह पर चलते चलते अपना सब कुछ गंवा बैठता है, यहाँ तक कि मुकेश धूर्तता से उसे अंधा भी बना देता है। परंतु सत्य तथा ईमानदारी की महिमा को दिखाते हुए लेखक उसे रास्ता भटकाते हुए जंगल में शैतानों के उस पेड़ के पास पहुंचा देता है, जहां समस्त शैतान रात में इकट्ठा होकर समाज को परेशान करने की योजनाओं की सफलता असफलता पर विचार विमर्श करते हैं। तो राकेश, उनको ये पता नहीं होता कि राकेश भी वहाँ पर उपस्थित है। तो से अनजा अनजान शैतान वहाँ पर अंधापन दूर करने का उपाय और बीमार राजकुमारी के इलाज का उपाय वहाँ पर बता देता है। तो अंधा राकेश डर से कांपता हुआ सुबह का इंतज़ार करता है और सुबह होने पर वह शैतानों द्वारा बताए गए उपायों पर अमल करके अपना अंधापन तथा गरीबी दूर करके संपन्न हो गांव लौट आता है। उसकी स्थिति देखकर मुकेश भी राकेश द्वारा बताए गए शैतानों की कहानी पर लालचवश उस पेड़ पर जा बैठता है, परंतु अपनी असफलता से गुस्साए भूत मुकेश को ढूंढ निकालते हैं और उसे मार डालते हैं। इस प्रकार उसे उसके व्यवहार का फल मौत के रूप में मिल जाता है। तो बच्चों, क्या आप लोग ईमानदारी के बारे में जानते हो? जानते तो सब होंगे और ईमानदारी का महत्व भी आप जानते होंगे। ईमानदारी का महत्व इसमें हमें बताया है इस अध्याय में, और लालच का क्या परिणाम होता है वो भी हमें इस अध्याय में बताया गया है। तो राकेश अपनी विषम परिस्थितियों से लड़ता हुआ भी क्या करता है, ईमानदारी के बल पर अंत में सुखी हो जाता है। तो बच्चों, अब हम हमारा अध्याय शुरू करेंगे, ईमानदारी का फल। तो एक गांव में दो भाई रहा करते थे।
एक का नाम था राकेश और दूसरे का नाम था मुकेश। राकेश बहुत ईमानदार और भोला भाला था। वह हर किसी की बात पर सहज ही विश्वास कर लेता था। सहज मतलब होता है सीधा। तो बच्चों, इस कहानी में हमें बताया जा रहा है कि राकेश और मुकेश दो भाई थे। राकेश कौन सा था? जो ईमानदार होता है वो ही राकेश होता है। वो क्या करता है? किसी की बात पर जल्दी विश्वास कर लेता है। सहज मतलब आसानी से या जल्दी विश्वास कर लेता है, इसलिए उसे कई बार धोखा भी खाना पड़ता था। लेकिन मुकेश बहुत ही धूर्त और चालाक होता है। अपने फ़ायदे के लिए अक्सर ही वह दूसरों को बेवकूफ़ बनाता था। इसी वजह से उसके पास ढेर सारी संपत्ति इकट्ठी हो गई। तो मुकेश क्या होता है? धूर्त और चालाक होता है। तो वो क्या करता था? अपनी धूर्तता और चालाकी से किसी को भी, किसी की भी धन संपत्ति इकट्ठ हड़प लेता था, बेवकूफ़ बना देता था किसी को भी। और राकेश क्या था? बहुत ही गरीब और दुर्बल था। एक बार दोनों भाइयों में बहस होने लगी। मुकेश बोला, तुम क्यों ईमानदार के पीछे पड़े हो, पड़, ईमानदारी के पीछे पड़े हो? इससे तुम्हें क्या मिला आज तक? अगर तुम भी मेरी तरह बेईमानी करते तो आज तुम भी रईस होते और मज़े से अपनी ज़िंदगी बिताते। कौन कहता है ऐसा? मुकेश कहता है कि ईमानदारी से तुम्हें क्या मिला? कुछ भी नहीं। अगर आज तुम मेरी तरह बेईमान होते तो तुम भी क्या होते? अमीर होते या रईस होते और अपनी ज़िंदगी कैसे बिताते? मज़े से अपनी ज़िंदगी बिताते। राकेश उसकी बात पर हंसा। वह बोला, ये तुम्हारी गलतफहमी है भाई, ईमानदारी सदैव अच्छी ही है, ये बात तो कोई भी बता सकता है। तो वो उसकी बात पर हंसता है और कहता है कि ईमानदारी क्या है? अच्छी होती है, ये बात तो कोई भी बता सकता है। तो मुकेश बोलता है, नहीं, बेईमानी ही अच्छी है, चाहो तो तुम मुझसे शर्त लगा लो।
जो जीतेगा उसे दूसरे की बात माननी पड़ेगी। मुकेश ने चालाकी से काम लिया। तो मुकेश ने उसको बेवकूफ़ बनाते हुए कहा कि भाई इस बात की तो तुम मुझसे शर्त लगा लो, लेकिन शर्त यह है कि भाई जो जीतेगा उसे एक दूसरे की बात माननी पड़ेगी। तो वो शर्त लगाने के लिए तैयार हो जाता है कि बेईमानी अच्छी, शर्त क्या है, बेईमानी अच्छी है या ईमानदारी अच्छी है। तो ईमानदार राकेश ने मुकेश की बात पर सहज ही विश्वास कर लिया, मतलब शीघ्र या आसानी से विश्वास कर लिया, शर्त लगा ली, लेकिन इसका फैसला कैसे हो। अंत में मुकेश बोला, चलो हम लोग घर की ओर चलते हैं, रास्ते में मिलने वाले पहले तीन व्यक्तियों से अपनी बात का फैसला करवा लेंगे। तो वो कहते हैं, मुकेश के राकेश कहता है कि भाई इस बात का फैसला कैसे होगा कि बेईमानी अच्छी या ईमानदारी अच्छी। तो मुकेश कहता है कि हम घर की ओर चल रहे हैं, तो रास्ते में चलने वाले पहले तीन व्यक्तियों से हम पूछेंगे कि ईमानदारी अच्छी या बेईमानी अच्छी, तो उन लोगों से ही अपना फैसला करवा लेंगे। राकेश इसके लिए तैयार हो गया। दोनों गांव की ओर चल पड़े। थोड़ी दूर जाने पर उन्हें एक बूढ़ा मिला। वह ठंड के कारण बुरी तरह से कांप रहा था और उसके हाथ में एक कुल्हाड़ी थी और फिर और सिर पर लकड़ियों का बोझ। शायद वह उन्हें जंगल से काट कर लाया था। राकेश उस व्यक्ति का अभिवादन करने के बाद बोला, बाबा एक बात बताइए, दुनिया में ईमानदारी अच्छी या बेईमानी? तो बूढ़ा बोलता है, ईमानदारी को कौन पूछता है आजकल। वह व्यक्ति बोला, सब बेईमान की पूजा कर रहे हैं, ईमानदार तो आजकल ठीक से अपने अपना जीवन भी नहीं बिता सकता, इसलिए बेईमानी ही अच्छी है। तो क्या अच्छी है? बेईमानी ही अच्छी है, बूढ़ा व्यक्ति कहता है। तो उनके पास एक व्यक्ति हो गया। वे लोग आगे बढ़े। सामने से ही एक चरवाहा अपनी भेड़ों को लेकर चला आ रहा था। मुकेश ने उससे पूछा, क्यों भाई, ईमानदारी अच्छी होती है या? तो मुकेश की बात पूरी होने से पहले ही जो चरवाहा है वो बोल पड़ता है, कौन पूछता है आजकल ईमानदारी को, मुझे देखो, मेरे ही भाई ने धोखे से मुझे घर से बेदखल कर दिया। अब बताओ कौन कहेगा कि ईमानदारी अच्छी है। मुकेश फिर मुस्कुराया। दो व्यक्तियों ने उसकी बात का समर्थन किया। किस किस ने? एक बूढ़े व्यक्ति ने और एक चरवाहे ने। इस तरीके से दो व्यक्ति ने उसकी बात का समर्पण समर्थन कर दिया। अब वे दोनों गांव के एकदम करीब जा पहुंचे। तभी उनकी भेंट एक साहूकार से हो गई। तो तीसरा व्यक्ति कौन मिलता है? पहला उन्हें मिलता है बूढ़ा आदमी, दूसरा चरवाहा और तीसरा साहूकार। उन दोनों ने अपनी बात उसके सामने भी रखी। साहूकार अपने कीमती गर्म कपड़ों और सिर के सुंदर टोप की ओर इशारा करते हुए बोला, तुम लोग इन कपड़ों को देख रहे हो, क्या ये सब ईमानदारी से कमाए जा सकते हैं थे? अगर तुम भी धनवान बनना चाहते हो तो बेईमानी करना सीखो, समझे? बेईमानी करना। उसके बाद साहूकार अपनी राह पर चला गया, लेकिन राकेश इस बात से बहुत दुखी हुआ क्योंकि अब तो उसे अपने भाई की शर्त माननी पड़ती। मुकेश उससे बोला, तुम अपनी सारी संपत्ति मेरे हवाले कर दो क्योंकि तुम शर्त हार चुके हो। तो मुकेश और राकेश में शर्त लगी थी। अब मुकेश कहता है, मुझे अपनी सारी संपत्ति दे दो क्योंकि हम दोनों में क्या थी, शर्त लगी थी। मुकेश की बात सुनकर राकेश हैरान रह गया। उसे अपने भाई से इतनी बड़ी धोखाधड़ी की उम्मीद नहीं थी। वे बोला, लेकिन ये तो सरासर बेईमानी है। हाँ हाँ, सुना नहीं तुमने, अभी साहूकार ने कहा कि अगर अमीर बनना हो तो बेईमानी करना सीखो, और वही तो मैं कर रहा हूँ। मुकेश के मुख पर धूर्तता नाच रही थी। धूर्तता मतलब चालाकी या बेईमानी उसके मुंह पर नाच रही थी। तो उसके मुख पर क्या थी, बेईमानी आ गई थी और उसे क्या करना था, अब मुकेश की जो जो थोड़ा बहुत उसके पास धन था उसके लिए उसके मन में लालच आ गया। राकेश के राकेश के जो धन था उसके लिए मुकेश के मन में लालच आ गया और वो क्या करना चाहता था, उसकी जो धन संपत्ति थी वो लेना चाहता था। राकेश अपनी शर्त हार चुका था और उसके लिए अपनी बात प्राणों से प्यारी थी, अतः उसने अपनी सारी संपत्ति मुकेश को सौंप दी। बची उसके पास सिर्फ एक टूटी हुई झोपड़ी। पर अब क्या आगे क्या हो, बीवी बच्चों और स्वयं उसके लिए खाने का जुगाड़ कहाँ से हो। उस समय जाड़े का मौसम था, चारों ओर बर्फ़ ही बर्फ़ जमी हुई थी, इसलिए मजदूरी भी मिलनी मुश्किल थी। अतः राकेश ने मजबूर होकर मदद के लिए भाई के पास जाने का निर्णय लिया। तो उसकी जो सारी धन संपत्ति थी वो उसके भाई ने ले ली। उसके पास में अब कोई चारा नहीं था, सर्दी का मौसम था, इसलिए वो अपने भाई के पास जाता है। उसे देखते ही मुकेश मुस्कुराया। उसने कहा, कहो कैसे हो ईमानदार भाई, कैसी गुजर रही है? तो सॉरी राकेश कहता है, गुजर क्या रही है भाई, मेरे बीवी बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, कृपा करके तुम मुझे एक बोरी आटा दे दो, मैं तुम्हें बाद में लौटा दूंगा। तो मुकेश ने कुटिलता से उसकी ओर देखते हुए कहा, हाँ यदि तुम अपनी एक आंख निकाल कर दे दो तो मैं तुम्हें एक बोरी आटा दे सकता हूँ। राकेश कहता है, ये तुम क्या कह रहे हो भाई? राकेश एकदम कांप सा गया, एक बोरी आटे के लिए एक आंख, ये तो सरासर अंधेर है।
तो मुकेश कहता है, अब अंधेर हो या उजेर मतलब अंधेरा हो या उजाला, इससे मुझे कोई मतलब नहीं। यदि तुम्हें आटा चाहिए तो शर्त मानो, नहीं तो यहाँ से चलते बनो। बिना वजह मेरा समय ख़राब मत करो। राकेश कुछ देर सोचता रहा, फिर उसने अपनी एक आंख निकलवा दी और एक बोरी आटा लेकर घर जा पहुँचा। तो बच्चों, इस अध्याय को हम आज यहीं पर रोक देते हैं। आधे अध्याय हम जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें रीड करेंगे। Okay, bye student.